सरकार किसी की भी हो, BJP की हो, कॉंग्रेस की हो, या आमादी पार्टी की हो, भगवाधारी जो हैं, सब जगा सक्री हैं, नफरते चिंटू लगातार अपना काम कर रहे हैं और मुसलमानों को बदनाम और अपमानित लगातार इन लोगों को द्वारा किया जा रहा है नमस्कार मेरे नाम नवीन कुमार नंदन और आप देख रहे हैं नेशनल दस्तक आप सोचिए पहले आपको यह लगता था जहां पर बीजेपी की सरकार है वही पर यह भगवाधारी सक्री हैं वही पर बस्दंग दल गौरक्षा दल यह लोग वही पर सक्री हैं ऐसा बिलकुल नहीं है हर्याणा हो हिमाचल हो उत्तर प्रदेश हो या फिर पंजाब हो या चाहे पंजाब का चंडीगड हो सब जगहां भगवाधारी गुंडे और नफ्रती चिंटू सक्री हैं इनका एक काम है मुसलमानों को बदनाम करना मुसलमानों को अपमानित करना मुसलमानों को नीचा दिखाना मुसलमानों को जिहादी साबित करना मुसलमानों को एक कहना कि तुम लोग तो बीव खाते हो लेकिन बड़ा सवाल यही है मैं आगे आपको बताऊंगा कि सवाल कौन कौन से है अश्रफ हुसेन का ट्वीट है ये लिखते हैं चन्रीगड में गवरक्षादल के लोगों ने पुलिस के साथ मिलकर एक मुसल्मान के घर पर छापे मारी की और फ्रीजर जो था उसको ये लोग साथ लेकर के चले गए परि कीफ बेचने का शक है पुलिस तो ठीक है पर गवरक्षादल वालों को इजाजत है क्या किसी के घर में रेड डालने का यानि छापा डालने का और जो वीडियो है वीडियो भी सामने आया है 19 सेकेंड का वीडियो है ये वाइरल हो रहा है जिसमें दिखाई दे रहा जो फ्र में फ्रिज को डाला जा रहा है लेकिन सवाल यही है कि बताइए इनको अधिकार किसने दे दिया कि मुसल्मानों के घर में जाएंगे ये लोग वहां पर छापे मारी करेंगे गवरक्षादल वाले और इसके बाद मुसल्मानों को अपमानित करेंगे और कहेंगे कि ये जो मुसल्मान है ये लोग वीव खाते हैं अगर भारती जनता पार्टी के नेताओं को भारती जनता पार्टी के लोगों को वीव से दिक्कत है तो मैं कहता हूँ कि प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी को कैमरे पर आना चाहिए और मोदी को एलान कर देना चाहिए पूरे पूरे हिंदुस्तान में या फिर पूरे इंडिया में कहीं पर गाय को नहीं काटा जाएगा कहीं पर बीफ नहीं बेचा जाएगा और जो भी व्यक्ती बीफ बेचते हुए पकड़ा जाएगा उसके खिलाफ NSA, UEPA या और किसी धारा के तहट कारवाई की जाएगी लेकिन भारती जन्ता पार्टी ऐसा नहीं कर रही है भारती जन्ता पार्टी के जो तमाम नफर्दी चिंटू हैं गौरक्षदल वाले हैं ये लोग कुछ ही राज्यों में सक्री हैं उत्तर प्रदेश, मद्ध प्रदेश, राजस्थान, 36 गड़, पंजाम में सक्री हैं इनकी हिम्मत नहीं है कि ये लोग मेघाले चले जाएं क्योंकि मेघाले का प्रदेश अध्यक्ष बीजेपी का खुद कहता है कि मैं तो बीफ खाता हूं इस पर कोई पाबंदी नहीं है पार्टी को भी यानि बीजेपी को भी बीफ से कोई दिक्कत नहीं है यानि नरेंद्र मोद अमित शाह जेपी नडड़ा ये सभी लोग कहते हैं मेगाले बीजेपी चीप से तुम भी खाओ हमें कोई एतराज नहीं है मैं आपको 2015 का एक बयान है अमित शाह का दैनिक जागरण ने इसको छापा है मैं आपको दिखा देता हूँ अमित शाह का बयान क्या है गोमांस पर देश भर में रोक नहीं जन भावनाओं का रखाव जाएगा ख्याल अमित शाह जब भारते जनता पारिटी के राश्ट्रे अध्यक्ष थें तब कहते थें एक कहते थें कि देखिए जागरण ने लिखा जो भाजपा ध्यक्ष अमित शाह ने यहां समादाता शम्मेलन में कहा कि जहां भी भाजपा की सरकार है वहां गोमांस पर प्रतिबंध लगाने से पहले हम लोग जनता की भावनाओं का ध्यान रखेंगे हमने यहां नहीं कहा है कि हम लोग देश भर में गोमांस पर प्रतिबंध लगाएंगे महाराष्ट और हर्याणा की भाजपा सरकार ने गोमांस पर प्रतिबंध लगाया है अब आप सोचिए कि अमित शाह कह रहे हैं पूरे भारत में गोमांस पर प्रतिबंध नहीं लगाय जा सकता वहीं साथ महीने पहले दनिक भासकर ने एक रिपोर्ट छापी है आप उस रिपोर्ट को भी देख लिजिए में घाले बीजेपी चीप बोले में वीव खाता हूं कहा इस पर कोई पाबंदी नहीं पाइटी को भी मेरे खान-पान से दिक्कत नहीं है में घाले में बी जैसा कि मैं कह रहा हूं और बता भी रहा हूं लेकिन आप सोचिए कि भारते जन्ता पार्टी को दिक्कत किस्से है भारते जन्ता पार्टी सिर्फ राजनीत के लिए गाय का इस्तिमाल करती है आप चले जाए उत्तर प्रदेश आप चले जाए जाए मद्ध प्रदेश आप चले जाएए और अने BJP शाशित राज्यों में आप जाएए देखिए अगर आप उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश हैं तो आप कॉमेंट करके हमें जरूर बताइएगा भारते जंता पार्टी गाय को बचाने की बात करती है मैं कहता हूँ आप गाय को बचाएए आप अभि किसी को माड डालता है तो सरकार प्रशाशन पूरा सिस्टम एन फृति किंटू कहां रहते हैं कहां सो जाते हैं क्या मोबाइल सुचॉफ पर के हनीमून मनाने चले जाते हैं कहां चले जाते हैं कोई जबाव है किसी के पास अगर कोई RSS का BJP का नेता कारकरता विधायक मंति संत्री सांसत देख रहा है तो कमेंट करके बताईए आप लोग तब क्यों नहीं बोलते हैं और आप बताईए चंडी गढ़ में शक के अधार पर मुसल्मान के घर में बीव है वो बीव बेशता है वहाँ पर ये लोग चले जाते हैं पोलिस के साथ मिल करके वहाँ पर चापे मारी करवाते हैं फ्रीजर को अपने साथ ले कर जाते हैं और पता चलता है कि सिर्फ शक के अधार पर चापे मारी की गई थी हम लोग किस तरफ जा रहे हैं किस नए भारत का निर्मार हम लोग कर रहे हैं अपने आप में बहुत बड़ा सवाल ही है दनी भासकर ने इस पर रिपोर्ट किये चन्डीगढ के घर में मिला बीफ मतलब जजबन गया है दनी भासकर के राइब बीफ मिल गया पुलिस ने फ्रिज भी कबजे मिलिया घटना के बाद हिंदू संगठनों में रोश है आगे लिखता है देखिए चन्डीगढ की इंद्रा कालोनी के एक मकान में बीफ होने की सुचना पर पुलिस पहुँची पुलिस करमचारियों ने वहाँ पहुँच कर फ्रिज को कबजे में ले लिया पुलिस ने आरोपी को हिस्तने करके कारवाई सुरू कर दिया पुलिस ने कहा गवर कीजिए पुलिस ने कहा अगर बीफ की बात साबित हो जाती है तो कानून के तहट कारवाई की जाएगी बीफ होने के मामले में राश्ट्रिय बजरंग दल और स्री हिंदू तक्त ने निंदा की और मांग की आरोपी खिलाफ सक्त कारवाई होनी चाहिए यानि हेडलाइन में दैनिक भासकर जज़ बन गया है कह रहा है कि घर में बीफ है बीफ मिल गया है और जब रिपोर्ट लंबी चोड़ी करके लिख रहा है तो कह रहा है कि पुलिस कह रही है कि एक माकान में बीफ है उसकी जानकारी मिली थी यानि अभी ख़वर आधिकारिक तोर पर सही नहीं है पुष्टी नहीं की गई है कॉन्फरमेशन पुलिस को दौरा नहीं दी गई है लेकिन दैनिक भासकर सहाब लिख दिया घर में बीफ मिला जिन लोगों के पास नौटिकेशन इस ख़वर की गई होगी तो ये लोग क्या सोच रहे होंगे कि घर में बीफ मिलिया ओभी मुसल्मान के घर में उनके जहन में क्या विचार आए होंगे कि मुसल्मान है तो बीफ खाता है बीफ बेशता है और पुलिस और गौर रक्षा दलवाले बहुत अच्छा काम कर रहे है आप कल्पना कीजिये कि हमारे भारत को किस तरफ धकेलने की कोशिस लगातार की जा रही है और राजनीत करनी है गौर रक्षा दलवालों को वे लोग लगातार इस पर राजनीत कर भी रहे हैं लेकिन सवाल वही खड़ा होता है कि आप बताएए अमित शाह को जेपी नडडा को बी जेपी के प्रदेश सद्ध्यक्ष को बीव से कोई दिक्कत नहीं है एक गौर रक्षा दलवाले होते को ने साहब अगर नरेंद्र मोधिया बितुचा जेपी नडडा को बीव से दिक्कत है तो मैं फिर से कहता हूँ आज ही एलान कर देना चाहिए पूरे भारत में कोई विवेक्ती गाय को नहीं काटेगा गाय मांस नहीं खाएगा गो मांस नहीं खाएगा और अगर कोई गो मांस काता है उसे खिलाव NSA या UE P.A कि तहत कारवाई की जाएगी लेकिन भारती द्रंदा पार्टिय साहाब सिर्फ राजनीद करती है एक कहती है काव बेल्ट समझ रहे हैं मतलब कि जहां पर इन लोगों ने गाय को माता घुशित कर दिया है लेकिन जब इन्हीं लोगों कहा जाता है मैं कहता हूं कि मांग करो गाय को राश्ट्री माता घुशित क्या जाए राष्ट्री पस्टों घुशित क्या जाय तिनके मुमें नहीं जम जाता है ये लोग कुछ भी नहीं बोल पाते हैं फिलाल इस बिलूब इतना ही लेकिन आप लोग अपनी राय कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताईएगा कि भारते जनता पार्टी काई जुद्ध दोहरा, चाल, चरित और चेहरा है कब तक ऐसे लोग काम करते रहेंगे शुक्रिया करो, चाल, प्यूवित तक प्यूद पलाईउत है